हेलो फ्रेंट्स मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो यह देखिए आज मैंने कितना ही खुबसूरत साई डोर्मेट बनाया है इसे बनाना बहुत आसान है बहुत जल्दी बनकर त्यार हो जाता है इसे आज मैंने वेश्ट पड़े हुई साडियों से बना अब हम पहले यहां पर फंदा डाल लेते हैं कि अब हम पहले यहां पर फंदा डाल लेते हैं तो इस तरह से नोट कर लिया है अब हम इस तरह से फंदा डाल लेंगे आप पर जिस तरीके से भी आते हैं उस तरह से आप फंदा डाल सकते हैं यह सबसे सरल तरीका है फंदा डालने का तो यह देखिए मैंने यहां पर टोटल इतने फंदा डाल लिये हैं तो आपको जितना भी बड़ा बनाना है उतना बड़ा सकते हैं यहां पर अब हमने चार यानि की ट्वंटी डाले हैं इसी तरीके से हमें फंदे इसमें बढ़ाने हैं तो पहले तो हमें इसमें घटाने हैं उसके बाद बढ़ाने हैं तो चार 40 वंदों का यह डोर मैट बनका त्यार होगा तो अभी हमने यह फंदे डाले हैं उनको हम बोल लेते हैं तो यह देखिए मैंने यहाँ पर इन फंदों को बूल लेते हैं इस तरह से अफ हमें इसी तरीके से उल्टूल्टी सलाईयां फेड़ते हुए यहाँ पर अठ सलाईयां फेड़नी हैं यानि कि इसमें जो रोह होती है वह बनाकर त्यार करनी है तो 4 रोह हम इसमें बनाकर त्यार कर लेंगे तो एक सलाई हमारे फेड गई है इसी तरी के से अब हमें साथ सलाईय और फेड नहीं है और उल्टी उल्टे सलाईय फेड नहीं है ना भी कोई फंदा घटाना है ना बढ़ाना है सिर्फ इसमें रो बना कर तियार करनी है तो इस तरह से मैं इन सलाईयों को फेड लेती हूँ तो देरी कि मैंने यहाँ पर यह चारो बना ली है 1,2,3,4 तो यहाँ पर मैंने टोटल 8 सलाईय फेड ली है तो अब हम यहाँ पर जो हमारा कलर है रेड बाला इससे हम इसमें चार फंदे उतार लेते हैं आप चाहे तो तीन-तीन भी उतार सकते हैं आप चाहे तो चार-चार उतार हैं तो वन तो दो का एक कर दिया तो एक फंदा हमारा घट गया अब हम फिर से दो लेंगे दो का एक कर देंगे फिर से हमारा एक फंदा कट गया दो हो गए फिर से दो लिए दो का एक कर दिया फिर से हमारा एक फंदा कट गया तो ये तीन हो गए फिर से दो लेंगे और उसका एक कर देंगे तो हमारे यहाँ पर टोटल चार फंदी कट गए इस तरीके से हमने 4 फंदे घटा लिए आप चाहे तो 3-3 घटा सकते हैं आप चाहे तो 4-4 घटाएं इससे ज़्यादा ना घटाएं नहीं तो ज़्यादा इस रिस दिखेगा तो अब हम इसमें दूसरा कलर लगाएंगे यानि कि हमें इसमें रो बनाकर त्यार करने हैं तो अब हम इसमें दूसरा कलर लगा लेते हैं दूसरे कलर को हम यहीं से जुसमें जॉइंट कर दिखेए इस तरह से तो अब हम इन सभी फंदा को तार लेते हैं यानि कि बोल लेते हैं तो यह दिखिए इस सार्ची हमें कुछ नहीं करना है इस सार्ची ऐसे ही रखना है सिर्फ इस सार्ची हमें फंदे उतार लेते हैं तो जिस तरह से अब भी हमने रेट से रो बना कर त्यार की थी उसी तरीके से हमें इस से ब्लैक से भी रो बनाने हैं यहां पर चार रो हमें ब्लैक से बनाने हैं तो यह देखिए चार रो हमें ब्लैक से बनाने हैं इसी तरीके से अब हमें कोई फंदा इसमें धटाना नहीं है ना बढ़ाना है कुछ नहीं करना है सिर्फ इसमें रो बनाकर त्यार करनी हैं अब हम इसमें से भी फंदे गटाएंगे चार फंदे हम यहां पर गटाएंगे तो दो लेंगे तो दो का एक कर दिया अब हम इस फंदे को से मतार लेंगे फिर से दो का एक करेंगे इस फंदे को हम इसी मतार लेंगे फिर से दो का एक करेंगे अब हम इसमें निटाएंगे इससे तो डिए लेंगे अब हम इसमें आपक पर करेंगे तो कलर चेंज करने के लिए हम इसमें रेड कलर यूज करेंगे क्योंकि हम रेड से और ब्लैक का कॉमिनेशन में बना रहे हैं तो अब हम यहाँ पर ब्लैक को यहीं पर छोड़ देंगे अब हम इसे रेड से बना लेंगे तो यह देखिए इस तरह के से यह देखिए हमारी जो कली है वह इस तरह के से आएगी तो अब हम यहाँ पर भी जिस तरीके से हमने चार रो इसमें बनाए हैं इसी तरीके से हम यहाँ पर भी चार रो बना लेंगे रेड से अब हमें यहाँ पर कोई फंदे नहीं गटाने है इसमें सिर्फ रो बना कर त्यार करनी है चार तो अब मैं इसे बना लेती हूँ चार को तो यह टेकी रेड से भी हमारी चार रो बनकर त्यार हो गई है इस तरह से तो अब हम ब्लैक से बना लेंगे तो पहले हम यहाँ पर फंदे उतार लेते हैं तो रेड से ही उतारने हैं दो लेंगे दो काई कर देंगे तो यहाँ पर मैंने चार फंदे और घटा दिये हैं तो अब हम इसे ब्लैक से बना लेंगे तो यह देखिए इस थरीके से बूल लिया है अब हम यहाँ तक इसे इसमें फिर से चार हो बनाकर त्यार कर लेंगे देखिए इस तरीके से हम इसकी जैसे हमने यहाँ पर चार चार हो बनाई हुई है यहाँ पर इसी तरीके से हम ब्लैक से चार हो यहाँ पर बना लेते हैं तो यह देखिए अब हमने यहाँ तक इसे बूल लिया है तो यहाँ पर चार हो बनाई है अब हम इसके चार फंदे और घटा देते हैं तो यह देखिए यहाँ तक मैंने इसे घटा दिया है यहाँ पर तो अब हमारे टोटल इसमें चार फंदे रह गए हैं तो अब हम इनको रेट से बूल लेते हैं इसमें जिस तरीके से अभी हमने इसमें रो बनाई हुई हैं उसी तरीके से रेट से भी हम इसमें चार रो बनाकर तेयर कम्प्रीट कर लेते हैं तो यह देखिए मैंने यहाँ पर चार रो इससे बना ली हैं अब हम इन फंदों को घटा लेंगे उदार देंगे तो दो काएक करेंगे यहाँ पर भी तो यह देखिए यहाँ पर भी मैंने इन फंदों को घटा लिया है अब हमारा यह एक फंदा बच गया है तो इससे हम इसी में डाल लेंगे अब हम यहाँ से फंदे इसमें से हटाएंगे यानि कि यहाँ पर हम फंदे उतारेंगे तो पहले हम तो एक रो मैंसे हमें एक फंदा लेना है यहाँ पर इस तरीके से वन यानि कि जो बॉक्स है जहाँ पर हमने यह फंदे बनाये हुए हैं वहाँ से हमें चार फंदे भरने हैं इसमें एक रो मैंसे चार फंदे लेने हैं यानकि रैड की 1 रो है तो इसमेंसे चार फंदे लेने हैं इस तरह से तो दिछिए मैंनी यहाँ से इसमें चार फंदे भरलीए है अब हम ब्लेक से बढ़ाएंगे चाल फंदे रेड से फिर इस से करे अब हम ब्लेक से बड़ाएंगे अब दे विजिए से घस्टाओा अब हुआ है तो यह देखिए, चार फंदे मैंने इसमें से भर लिए, चार इसमें से, चार इसमें से, और चार हम इसमें से, और चार इसमें से भर लेंगे तो यह देखिए मैंने हाँ पर इसमें फंदे भर लिये हैं यहाँ पर मैंने रैड से भरे हैं यह फंदे मुझे ग्रीन से पर लेते हैं तो अब हम यहाँ पर पहले इसकी एक वो बना लेते हैं रैड की आप चाहें हैं तो इस तरह से अलग लग भी यह कलियां बना सकते हैं वर्ट इस तरह से हमारा काफी मजबूत बनता है और जल्दी भी बन जाता है तो यहाँ पर टोटल हमने 4-4 फंदे भरते हुए इसमें 20 फंदे बढ़ लिए हैं और 20 फंदे हमने यहाँ पर डाले थे तो अब हम यहाँ पर ग्रीन कलर यूज़ करेंगे जिस तरह से हमने इसमें रो बनाई हुई हैं उसी तरीके से ग्रीन और वाइट का कॉमिनेशन ले तो अब हम ग्रीन और वाइट से बनाएंगे तो अब हम चार रोग ग्रीन से बना लेती हुए उसके बाद वाइट का यूज़ करूंगी आप हम बनाई हुएुए। युल झाल तो अब हम चार रोग ग्रीन से बना लेते हैं उसके बाद बाइट से बनाएंगे जिस तरह से हमने यहां पर फंदे गटाए हुए थे उसी तरीके से हमें यहां पर भी बनाना है तो पहले मैं इससे बना लेती हूं तो यह दिखिए जिस तरह से मैंने यहां पर इसको बनाया था उसी तरीके से यहां पर इस कली को बनाकर त्यार कर लिया है तो अब हम यहां के लिए फंदे भरेंगे तो यानि कि अब हम इस साइड में रेड वाली कली बनाएंगे तो पहले हम इसमें फंदे बर लेते हैं ग्र ग्रीन से चार वाइट से चार फिर ग्रीन से चार तो देखिए ग्रीन से मैंने चार फंदी यहां पर भर लिये हैं इस तरह से अब हम वाइट से बर लेते हैं तो यह रिखिए मैंने हाँ पर टोटल इसमें बीज़ पर लेते हैं तो सबसे पहले हम इसे बोल लेंगे तो यहां पर एक सलाई हम बोल लेते हैं कि लुए यहांगे खली यहां पर लेते हैं तो यह देखिए, यहाँ पर मैंने इसे पूरा बूल लिया है, तो अब हम जो ग्रीन कलर है, उसे हम कट कर देंगे, अब हम इसमें रेड और बाइट का बनाएंगे, जिस तरह से हमने यहाँ पर बनाया हुआ है, उसी तरीके से हम यहाँ पर बनाएंगे, इसे आप अपने से इसमें फंदे एड कर सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगता है इस तरीके का बनाएंगे, मैं यहाँ पर इसे मीडियम साइश का बना रही हूँ, तो यह देखिए, यहाँ पर मैंने रेड से बूल लिया है, इसे जिस तरह से हमने यहाँ पर पहले पर पहले हैंगे, यहाँ चार रो बनाकर, चार फंदे यहाँ पर गठाए थे, फिर चार रो बनाएं, फिर चार फंदे गठाएं, फिर चार रो बनाएं, फिर चार रो बनाएं, फिर चार फंदे गठाएं, इसी तरीके से जिस तरह से हमने यही रेड वाली कली बनाई थी, उसी तरीके से हम इसे बन यहां तक पुरा बना लिया है तो अब हम इसके भी फंदे उतार लेगे तो यहां तक उतार लेंगे इसके फंदे तो यह देखिए यह फंदे भी मैंने तार लिये हैं तो अब हम यहां से फंदे भर लेंगे इसमें जिस तरह से अभी हमने फंदे भरे हैं उसी तरीके से हम यहां पर भी फंदे भर लेंगे हर एक मैंसे चार फंदे भरने हैं यानि कि टोटल 20 फंदे हमें यहां पर भर कर त्यार कहने हैं तो देखिए यहां पर मैंने 4 फंदे भर लिये हैं, अब 4 ब्लैक से भर लूँगी, 4 रेड से 4 इससे, तो फिर अब हमें ग्रीन से बनाना है, तो जिस तरह से मैंने इनको बनाया हुआ है, उसी तरीके से इसे बनाना है, तो मैं इसे बना लेती हूँ, तो देखिए यहां पर मैंने 20Trade भूल लेे ते हम इसे इसे बनास यहां पर यहां इस बनाना है कि मैंने यहां तक इसे बना लिए और यह मीने पूरी can ї etc यहां पर क्न उन्राव लिए लिए प्र juicy कि जा हम ने बीजरी से और रैड wondering तो इसी तरीके से मैं यहां और अब्लिया रही हैं अब मैं इन लोग को उतार रही हूं तो भी आहरा हैं उमासरिंगृ के वार्म इंवंतर स्वांद ली थे जोतार से spoken आएक तो अब हम दो का एक करते जाएंगे, इस तरीके से हमारी रो बनती जा रहे हैं, वह हमारे फंदे उतरते जा रहे हैं, इसी तरीके से हम पूरे फंदे उतार कर त्यार कर देंगे, तो इस तरह से मैंने सारे फंदे उतार लिये हैं, तो अब हम जो नॉट है, यानि कि जो फंदा है, उसके अंदर से हम श्टैफ को इस तरीके से निकाल लेंगे, तो यह दिखिए, हमारा यह पूरा डॉर्मेंट कंपलीट हो गया है, इसी तरीके से मैंने आप छोड़ा बनाया है, यानि कि मीडियम साइच का बनाया हुआ है, आप इसी तरीके से बिक साइच का बना सकते हैं, तो जो हमारा यह फाट बचा हुआ है, इसे हम सिल लेते हैं, तो उल्टा करके हम इसे यहां से सिलना शुरू करेंगे, हमारा प्यारा सा डोर्मेट बनकर त्यार हो गया है, आपने देखा हुआ इसे बनाना कितना आसान है, बहुत आसान तरीके से हमने इसे बना कर त्यार कर लिया है, बहुत ही जल्दी बन गया है, और बहुत ही यादा सुन्दर लग रहा है, इसकी जो design है, वो काफी प्यारी लग रही है, जस था से मैंनी आओ पर चार color से बनाा है, आप 2-3 color से बाना सकते हैं, इसे बहुती प्यारा लग रहा है, एक color बना सकते हैं इसे, बहुती प्यारा सा door mat बना कर तियार हो गया है, तो आपने देखा हुँआ is door mat को बनाना कितना आसान है बहुत आसान तरीके से आज हमने इस डोर मैट को बना कर त्यार कर लिया है तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज परेवीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और सेयर करें फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ तब तक के रिए बाइ बाइ